नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है आप सभी लोग खुश होंगे, व्यस्त होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले मैंने फेसबुक पर एक पोस्ट डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि मीडिया इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री समेत लगभग लगभग हर फील्ड में एक अच्छे वीडियो एडिटर और पैशनेट वीडियो क्रिएटर की भारी डिमांड होती है। दोस्तों, आजकल हर किसी को तरक्की करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लेना ही पड़ता है। हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल कंटेंट अपलोड करना चाहता है, चाहे वो वीडियो हो या फिर फोटोग्राफ्स हो। ऐसे में डिजिटल कंटेंट को तैयार करने के लिए वीडियो क्रिएटर्स और वीडियो एडिटर्स की ज़्यादा डिमांड होती है। यानी आने वाले टाइम में डिजिटल कंटेंट क्रिएटर की डिमांड ज़्यादा होने वाली है। दोस्तों, डिजिटल कंटेंट क्रिएटर और वीडियो एडिटर कैसे बने और इसके लिए क्या-क्या करना होता है, मैंने आपको पिछले वीडियो में पूरी तरह से बता दिया था। दोस्तों, ज़्यादा समय ना गंवाते हुए सीधा आपको लेकर चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको फटाफट बताते हैं कि कैसे डाउनलोड करेंगे एक अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर जिसका नाम davinci resolve है, जो एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है एडिटिंग का और कलर करेक्शन का, और अभी ये आपके लिए फ्री में आपको मिल जाएगा बड़े आसानी से। तो दोस्तों, यहाँ मैंने गूगल पर टाइप किया है davinci resolve download और अभी यहाँ जो सबसे पहला लिंक ओपन हुआ है davinci resolve eighteen, इसको मैंने ओपन किया है। तो अब हम इसके ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं और यहाँ पर हमें davinci resolve eighteen का दो वर्जन देखने को मिल रहा है, davinci resolve और davinci resolve studio. इसमें यहाँ साफ साफ लिखा है कि davinci resolve free download के लिए है और davinci resolve eighteen studio को हमें खरीदना पड़ेगा, जिसकी कीमत पच्चीस हज़ार नौ सौ रुपये है। हम अभी यहाँ फ्री वर्जन पर क्लिक कर लेते हैं और अब कुछ इस तरह इंटरफेस खुल गया है, जहाँ पर हमें davinci resolve eighteen beta और davinci resolve seventeen दो ऑप्शन फ्री डाउनलोड वर्जन के दिख रहे हैं। और इसी के साथ साथ davinci resolve studio eighteen beta और davinci resolve studio seventeen भी दिख रहा है, जो इसके पेड वर्जन है। आपको अभी सिर्फ davinci resolve studio beta को ही डाउनलोड करना है और आप यहाँ अपने कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से मैक ओ एस या विंडोज़ या फिर लिनक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों के पास विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, तो अभी मैं यहाँ आपको इसी को इंस्टॉल करके बताता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह से एक फॉर्म आ जाएगा। आप इस फॉर्म को भरकर रजिस्टर्ड एंड डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना शुरू हो जाता है और डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आप अपने कंप्यूटर पर इसे इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों, मेरा कंप्यूटर iMac है, तो यहाँ मैंने मैक ओ एस एक्स पर क्लिक किया है और अब यहाँ से ये डाउनलोड हो रहा है। चलिए दोस्तों, अब इसको इंस्टॉल कर लेते हैं।
तो लीजिए, अब मेरे कंप्यूटर पर DaVinci Resolve Studio eighteen successfully install हो चुका है। इसको अब हम ओपन कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस एडिटिंग का प्रॉपर खुल जाएगा और ये DaVinci Resolve Studio eighteen अब एडिटिंग के लिए तैयार है।
तो दोस्तों अभी आपने सीखा कि davinci resolve को कैसे डाउनलोड करना है। आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस पर कैसे काम करेंगे, प्रॉपर एडिटिंग कैसे करेंगे, एक प्रोफेशनल एडिटिंग और कलर करेक्शन इस पर हम कैसे करेंगे। पूरा कंप्लीट एडिटिंग का एक ट्यूटोरियल प्लेलिस्ट बनाएंगे आपके लिए, जिसके जरिए से आप अपने घर बैठकर सीख पाएंगे। चैनल को अभी से फ्री में फटाफट सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारी वीडियो करियर से रिलेटेड इस चैनल पर हम आपके लिए डालेंगे। हमें उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि ये चैनल आपके करियर का एक सच्चा मार्गदर्शक बनेगा। बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं दोस्तों, अलग-अलग फील्ड में करियर बनाने से रिलेटेड ये वीडियोस हम रिकॉर्ड करेंगे। बहुत सारे इसमें सक्सेसफुल लोगों के इंटरव्यूज़ होंगे, वो सारा सब कुछ इसी में आने वाला है। तो आप फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें सैटरडे सक्सेस मंत्रा।